अस्सलाम वालेकुम class, hope you all fine. Exercise 6.1 हम कर रहे थे, ठीक है। 6.1 कर रहे थे। फर्स्ट वाला पार्ट, सेकंड वाला पार्ट बहुत इजी था, होप सो सबका हो गया होगा। थर्ड वाला पार्ट जो था वो मैंने पहले दो क्वेश्चन I think करवाए थे और फोर वाले पार्ट का एक क्वेश्चन करवाया था। कुछ स्टूडेंट्स कह रहे थे कि जो थर्ड वाला पार्ट है उसके बाकी जो क्वेश्चंस हैं वो भी करवा दे, तो आज हम जो थर्ड वाला पार्ट है उसके जो रिमेनिंग क्वेश्चंस हैं वो करेंगे। एक्सरसाइज 6.1 थर्ड वाला क्वेश्चन क्या है, सिंप्लीफाई द रेशियोज। तो हम हम थर्ड वाला क्वेश्चन करेंगे, ठीक है। वो क्या है, one by four ratio one by six, ठीक है। तो अगर हमारे पास जिन दो क्वांटिटीज़ की हम रेशियो ले रहे हैं वो डिवीजन की फॉर्म में है, तो पहले हम उसका एलसीएम ले लेंगे, ठीक है। एलसीएम ले लेते हैं। तो एलसीएम में क्या, किस किस का एलसीएम एलसीएम लेंगे, फोर सिक्स, फोर सिक्स, तो ले ले two two the four, two three the six, two one the two, three ऐसे लगा लेंगे and three one the three. तो इसके फैक्टर्स क्या आ जाएंगे, two cross two cross three. तो एलसीएम क्या आ जाएगा, two two the four, four three the twelve, तो एलसीएम क्या आ जाएगा, ट्वेल्व। अब हम क्या करेंगे, अपने क्वेश्चन को मल्टीप्लाई कर देंगे एलसीएम के साथ। एलसीएम क्या आया, ट्वेल्व। तो one divided by four multiply LCM क्या है, twelve, ratio one divided by six multiply by twelve, ठीक है। अब हम क्या करेंगे, कटिंग कर लेंगे टू फोर और ट्वेल्व, कैसे, four one the four and four three the twelve, six one the six, six two the twelve. तो हमारे पास आंसर आ जाएगा three one the three ratio two one the two. तो ये आपके पास आंसर आ गया, ठीक है। तो ये हमने एक्सरसाइज 6.1 का जो थर्ड वाला क्वेश्चन था वो कर लिया, ओके। अब हम इसका नेक्स्ट फोर वाला क्वेश्चन करेंगे, two divided by three ratio one divided by nine, ठीक है। तो पहले सबसे पहले ये डिवीजन की फॉर्म में है, तो थ्री और नाइन इसको एलसीएम ले लेंगे, three nine, three one the three, three three the nine and three one the three. तो आपके पास इसके मल्टीपल्स क्या आ जाएंगे, थ्री क्रॉस थ्री। तो एलसीएम क्या आ गया, थ्री थ्री the nine.
अब हम क्या करेंगे, मल्टीप्लाई बाय एलसीएम। हम अपने क्वेश्चन को एलसीएम से मल्टीप्लाई करेंगे। क्वेश्चन क्या है, two divided by three multiply by LCM क्या था, नाइन। नाइन क्या है हमारे पास, एलसीएम, तो नाइन के साथ मल्टीप्लाई कर लेंगे। Ratio one divided by nine multiply by nine. Okay, अब इसकी कटिंग कर लें, three one the three, three three the nine, nine one the nine, ठीक है, तो थ्री टू द सिक्स, दरमियान में मल्टीप्लिकेशन का साइन है तो हम थ्री को टू के साथ मल्टीप्लाई कर देंगे, three to the six, ratio one है तो वन, तो सिक्स रेशो वन। आपके पास आंसर क्या आ जाएगा, सिक्स रेशो वन, ठीक है, ये आपके पास आंसर आ गया, ठीक है। क्वेश्चन नंबर फोर अब आपका हो गया। अब हम क्या करेंगे, question number five, one ratio one by seven, ठीक है। अब अज्यूम करें कि ये इस वन के नीचे भी वन है, one ratio one divide by seven, तो एलसीएम सेवन और वन का लेंगे, LCM one seven, seven one the seven, तो आपके पास एलसीएम क्या आ जाएगा, एलसीएम क्या आ जाएगा, सेवन ही आ जाएगा। तो हम इसे सेवन के साथ मल्टीप्लाई कर लेंगे, one divided by one multiply by seven ratio one divided by seven multiply by seven, ठीक है। सेवन वन द सेवन, तो यहाँ पे वन और सेवन को वन से मल्टीप्लाई करेंगे तो सेवन ही आ जाएगा, सेवन रेशो वन, तो आपके पास यही इसका आंसर आ जाएगा। ओके, अब हम क्वेश्चन नंबर सिक्स करते हैं। जैसे कि फाइव के नीचे भी डिवीजन में कोई टर्म नहीं है तो हम क्या करेंगे, फाइव डिवाइडेड बाय वन कर लेंगे, ratio two divided by three. अब एलसीएम ले लेते हैं थ्री और वन का, ठीक है, तो थ्री वन द थ्री, ठीक है, आपके पास ये एज इट इज़ आ जाएगा, ठीक है। अब हम क्या करेंगे, अपनी टर्म को मल्टीप्लाई कर देंगे उसके एलसीएम के साथ, ठीक है, मल्टीप्लाई बाय एलसीएम, तो five divided by one multiply by LCM क्या है इसका, three, ratio two divided by three multiply by their LCM three. Okay, then five multiply by three क्या आ गया, fifteen, ratio three one the three, three one the three, तो टू मल्टीप्लाई बाय वन टू आ गया, फिफ्टीन रेशो टू, तो ये इसका आंसर है, ठीक है। ओके क्लास, आपको समझ आ गई होगी। आपने जितने भी मैंने क्वेश्चंस करवाए हैं उनको आपने होमवर्क कर लेना है, ठीक है। जितने भी मैंने करवाए हैं, फर्स्ट क्वेश्चन कंप्लीट करना है, सेकंड कंप्लीट करना है, थर्ड के मैंने जितने क्वेश्चन करवाए हैं वो आपने होमवर्क कर लेने हैं।